नमस्कार मैं आसे स्पाथक आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने परिवार परिक्षा प्लस में तो आरार्बी एंटी पीसी रिजिनिंग सबसे बड़ा एक संभाग है आपके एकजाम में और एक स्कोरिंग पार्ट है अगर मैं बात करूँ आपके पूरे एकजाम में तो मैट और रिजिनिंग ऐसा टॉपिक है आपका कि अगर आप इसमें पकड बना लेते हैं तो जितना पकड बना लेंगे उतना नंबर फिक्स है ठीक है? gkgs को कहा जाता कि आप कितना भी परवंग। बहुत वॉस्ट होता है। सलेबस क्या होता है gkgs का वॉस्ट होता है। लेकिन उसमें भी इस प्रस्ण एक अच्छी लननीती तो आपको कही न कहीं सलेक्शन ले सकते हैं अच्छे मार्स ला सकते हैं। और इसी प्रकार से आपके reasoning का जो संभाग है ना आप उसमें भी 30 प्रशन में अगर आप रणनीती अच्छी अपनाते हैं तो आपको कहीं ना कहीं अच्छे marks देखने को मिलेगा math reasoning के संभाग अगर आपके अच्छे हो जाते हैं बन्या बहतरी नंबर आप इस ताठ प्रशनों में से लेकर आते हैं तो फिर ये जानिये कि selection sure and certain है आपका अब अगर हम बात करें कि क्या हमारी रणनीती होनी चाहिए कैसे हमें पढ़ाई करना चाहिए कौन सी किताबे प्रशनों से फालों करनी चाहिए कौन से ठेट के लिए अभी से लगाने चाहिए या कुछ पढने के बाद लगाने चाहिए phrases के लिए क्या हो सकता है phrases कैसे तंयारी करे reasoning अभी आज तक देखोנिबर मैं बताना चाता हूं कि reasoning कि किसी भी phrases के यह कुछ नहीं होता है, reasoning कभी भी आपको कोई बिसे नहीं पहाया गया है, जब भी आप अपनी class पढ़े हो, अपना graduation complete की हो, लेकिन reasoning आपका subject नहीं रहा है, लेकिन मैथ आपका subject रहा है, GKGS के part history, geography, quality आपका subject रहा होगा, लेकिन reasoning कभी भी आपके subject का part नहीं रहा है, तो यह चानलों की reasoning जो है, वो बस आपके मानसिक ability पर depend करता है, कि आपकी thinking power कितनी है, आप questions को कितने सही तरीके से समझ पाते हैं, आपके surrounding की चीजे होती है, GKGS पढ़ोगे, वो भी चीज reasoning में use होता है, mathematics पढ़ोगे, वो भी reasoning में use होता है, English पढ़ोगे, उसके भी reasoning में use होता है, कहां होता है मैं बताओ, क्या trend analysis है अभी तक का NTPC में, और हमें किस topic पे जादे मेहनत करना चाहिए, कहां से हम content डूड़ें, कैसे हम अपनी पढ़ाई जारी रखें, यह सब कुछ इस वीडियो में मिलेगा, तो जो बच्चे channel पे नहे है, channel को subscribe कर लें, और वीडियो को नोर्स और sectional test आपको provide किया जाएगा टीम के दुवारा, अगर आप हमारे साथ जुड़ते हैं तो एक बेहतरीन रणनीती के साथ, आपके लक्ष तक महुचाना हमारा करतक है, चलिए बात करते हैं पहले कि reasoning का संबाद, किस प्रकार से आपके syllabus क्या है, और पूछा क्या जा reasoning में label का difference का मतलब होता है, लेंदी बनाना questions को, ठीक है, बाकि syllabus आपके CBT1 और CBT2 का same है, topic कोई भी increase, decrease नहीं हुआ है, जो topic आपको CBT1 में मिलेगा, वही topic CBT2 में मिलेगा syllabus में, तो अगर आपको syllabus दिख रहा है, तो देखो 90 मिनट में आपको पूरा paper करना है, 100 questions का, जिसमें GS का weightage आपका अच्छा खासा 40 question का है, और 30 question math का है, और 30 question आपके reasoning का, overall strategy की कैसे आपको तयारी करना है, इसको एक आलोक्षन ने वीडियो में बना रखा है, अच्छे से जाके देखिए, math की वीडियो भी उन्होंने बना रखा है, जीके GS कैसे complete करना है, सभी की link इसके description में लगी है, आप सभी लोग वहां से देख सकते हैं, और reasoning आपको कैसे करना, वह मैं इस वीडियो में आपको बता दे रहा, तो 30 question reasoning में, अब 30 में 30, कहोगे sir, आ सकता है क्या, भाई, वो depend करता है, आपके paper पे, आपका shift पे depend करेगा, लेकिन हा, एक कहा जाए, तो chances बहुत कम होत ठीक है, 30 में 30, लेकिन, अगर हम बात करें, इसमें अच्छा score आप क्या कर सकते हो 30 में, तो मैं ये बोलूँगा, कि 27 एक अच्छा score, और minimum का 25 आपका score अच्छा है, 25 से 27 के बीच में इसमें आपका score होना चाहिए, यही मैं आपको target भी दूँगा, कि आप अगर इसमें 25 से 27 question सही करते हो, तो बहुत ही बहतरीन score होगा, यह ध्यान रखिएगा, 25 से 27 से कम नहीं होना चाहिए, क्योंकि यह scoring part है, और सही होंगे तो full number मिलेंगे, यह ध्यान रखिएगा, तो अब syllabus पी बात कर दें, यह आपके CBT2 में क्या हो जाता है, 5 question का weightage बढ़ जाता है, reasoning में, और कुछ नहीं होता, 5 question और extra, आपका बढ़ जाता है, ऐसे math में बढ़ जाता है, और GS में आपका सीधे सीधे 10 questions का weightage बढ़ता है, अब हम बात करते हैं, आपर अपने reasoning वाले संभाव के, कि क्या syllabus है, इसमें क्या आपको देखने को मिलेगा, जैसे आप syllabus देखो, कि जो analogy हो, completion of number and alphabetic series है, मतलब number series और alphabetic series, और coding, decoding, mathematical operation देखो, एक question आपके mathematical operation के कभी-कभी किसी में दो questions आ जाएंगे, similarities and differences का मतलब हो गया, odd one out, similarity में आ गया कि इसके जैसा कौन सा है, तो वो वाले प्रस्न आपके यहाँ पर आ जाएंगे, ठीक है, relationship, analytical reasoning, syllogism, jumbling इसमें पूछा जाता है, analogy के term में ही jumbling के question आते हैं, एक नया part है, आपके अगर बात करें, NTPC का तो, when diagram, puzzle, data sufficiency, statement, conclusion, statement, course of action, decision making, और DI, maps and interpretation of graphs, DI, मतलब यह जो DI है, इसको हम मैंता part बोलेंगे, चलिए तीन question, आपके दो से तीन question इसके आते हैं, तो यह भी reasoning के ही संभाग में बोला गया, आपको strategy क्या अपनानी है, किस topic से हमारे सबसे जादे प्रस्नाएंगे, किसको पढ़ना बहुत जरूरी है, देखिए अब ही तक की जो trained analysis से वो तुमें बता दो, लेकिन बाकी के reasoning में, जैसे कुछ बच्चे SSC की तयारी करते हैं, कुछ state की reasoning की तयारी करते हैं, कुछ पुल आँगा कि जहां आपको जादे दिक्कत पढ़ेगी पढ़ने में, उसमें से सबसे पहले क्या फ्रेसर को पढ़ना है, और जो फ्रेसर नहीं है, उनके लिए मैं बता दे रहा हूं कि किन topic आपको जादे जरूरी है, क्योंकि बाकी सब topic आप कई different exam में पढ़े होंगे, जैसे क्या सर मैं ससी की तयारी करता हूं, रेलेवे कर सकता हूं, ससी में जो reasoning होता है, उसका संभाथ छोता होता है, ठीक है, कुछ ही topic से प्रशन बनाए जाते हैं, लेकिन जो रेलेवे की reasoning है, इसमें आपके थोड़ा सा syllabus बढ़ा किया गया है, और questions के label भी अच्छे खासे पूछ जाते हैं, बनाब रेलेवे का बच्चा ससी की reasoning कर सकता है, लेकिन ससी वाले को थोड़ा मेहनत करना पड़ागा, यह नहीं में बोलना हो, उस topic को पकड़ बनानी पड़ेगी, अब जैसे analogy, number series, coding, decoding, mathematical operations, similarity, relationship, syllogism, यह सब ससी का बच्चा पड़ा, यह सब ससी का बच्चा करें, पजल, अब आज कल sitting arrangement भी आता है, यह से CPOPO का exam देलो, तो उसमें भी sitting arrangement आते हैं, लेकिन थोड़ा सा puzzle बेस जो question होता है, वो और data efficiency यह अच्छे से नहीं करते हैं, जो वैसे reasoning जो पढ़ता है, तो overall पढ़ता है, लेकिन जब reasoning पढ़ता है, तो कोई जरूरी नहीं है कि यह cover करें, तो data efficiency वाला जो part है, वो आपको extra थोड़ा सा cover करना पड़ेगा, फिर statement conclusions के questions आपको cover करने पड़ेंगे, statement course of action वाला हो गया, और decision making का part हो गया, और DI तो मैने बता दिया कि SSC में भी आता है, math के संभाग में, और यहां reasoning के संभाग में, syllabus में दिया है, तो DI आएगा ही आए, तो overall जो तयारी करने वाले बच्चे हैं, उनको, मतलब पेसर जो नहीं है, उनको 1, 2, अगर बात करें, तो 3 से 4 topic ऐसे होंगे, जो extra उनको पढ़ना पढ़ता है, इस पे practice करना पढ़ता है, लेकिन इसके weightage क्या होते हैं, exam में, अभी तक जो trend देखा गया है, तो बह अब हम थोड़ा सा आपको trend analysis समझाते हैं, trend analysis क्या है, अभी तक के paper में मैंने, आप कहोंगे सर जी, इसको जोडने से जो आपने number डाला है हाँ पर, उसको जोडने से 30 से जादे जाएगा, हाँ 30 से जादे जाएगा, मगर ये जो आपको trend analysis में बता रहा हूँ, ये आपके अल महत्तोपून topic है, maximum shift में देखा गया है, कि भाईया इसे 2 प्रस्न किसी किसी में 3 प्रस्न, इसलिए मैंने 2 माना है, 1 से 2 प्रस्न, कहीं कहीं 3 भी हो गया है, ऐसा राद नहीं है, 3 भी हो गया है, ठीक है, क्यूंकि जो statement based question है 3 से 4, ये ध्यान रखिएगा, जो statement based question है 3 से 4, यह पर अगर कम होगा, तो syllogism में बढ़ जाता है, ये जादे हुआ, तो syllogism एक से 2 रहेगा, तो ये topic आप ध्यान रखिएगा, ये वाला topic आपके हर portion में, हर shift में पूछा ही, पूछा है, ठीक है, missing matrix वाला questions आपके पूछेंगे, 2 questions आपके हर shift में देखने, matrix मतलब हो गया, कि आप से ऐसे करके number बनाया रहेगा, उसमें से आप से पूछेगा कि बताओ, यहाँ पर 4 हो गया, 5 हो गया, 6 हो गया, question mark लगा दिया, यहाँ 10 हो गया, तो यहाँ पर क्या होगा, ऐसे matrix बना के आप से पूछ लेगा, कि वह यहाँ ऐसे में, मालू 5 है, यह है, 3 है, 2 है, 5 है, question mark लगे, ऐसे matrix बोलते हैं, missing वाले, missing number बोलते हैं जिसको, तो वो आपके दो प्रश्न confirm है, अब तोगे तर जी क्या इसके लिए, इसके लिए क्या पढ़ना पड़ता है, कोई rule है, कोई formula है, कोई rule formula नहीं, इसको आप अभ्यास से सही कर सकते हो, आप जितने जादे प् इसके लिए कोई formula नहीं है, और कोई formula लगाता है, यह ध्यान रखना है, mathematical operation, board mask के rule लगा के आप दो प्रश्न यहां से निकाल सकते हो, ठीके, आपके, जो आपके इसमें भी मैंने कहा कि कोई भी rule नहीं है, इसमें, हाँ, conceptual portion आपका यह है, इसको समझने के लिए आपके topic ठीके, उसके बास से अगर हम बात करें यहां पर, तो ध्यान रखना, जो यह person आपको दिख रहा है, क्या analogy, यह ध्यान रखिएगा, analogy, series, odd one, out, ठीके, तो तीन, और series के देखो, चार question अगर मैं मानू, तीन से चार प्रश्न यहां मानू, analogy के तीन प्रश्न मानू, हाना, और odd one, out के आप से चार प्रश्न मानू, तो चार, तीन से चार ही मान के चलो, तो तीन, तीन, छेतीन, नो प्रश्न, अगर आप दो प्रश्न और बढ़ा दोगे, तो ग्यारा बारा मतलब, ग्यारा से बारा प्रश्न इस तीन टॉपिक से आपको मिलेगा, analogy, series और odd one, out, मनलब analogy, series और odd one, out आपके exam में बहुत ही favorite है, कैसी भी प्रश्न इहां से आपके 11-12, मलब 30 में अगर 12 प्रश्न इहां से हो गया, इन तीन टॉपिक से, इसके बाद से आपका आता है यहां पर ध्यान देना, कि counting figure, counting figure जैसे यहां पर counting figure, mirror image हो गया, embedded figure हो गया, और भी figure series हो गई, इस प्रकार के figure series से related आपके 1-2 प्रश्न इहां बन जाते हैं, ठीक है, counting figure के भी 1-2 प्रश्न आपके बन जाते हैं, यहां पर जो non-verbal reasoning में, mirror image, water image, paper folding and cutting आपका सकते हो, paper folding वाला पार्ट, ठीक है, paper folding वाला पार्ट हो गया, और series वाले पार्ट हो गया, इसमें भी series की तो वो सब चीजे आपके कहीं न कहीं, 2-3, 1-2 कहीं कहीं, अलग-अलग shift में अलग-अलग weightage होता है, ठीक, ranking and order के 2-3 question आपके आते हैं, तो यह भी topic आपका concept वाला है, क्या है, concept वाला पढ़ना पढ़ेगा, clock and calendar किसी-किसी shift में पूछ दिया, तो यह भी concept वाला है, counting and figure का भ पहने और concept वाला questions अगर हम बात करें, तो आपके कौन कौन से हैं, जैसे DI है, तो math के concept आपके अच्छे होने चाहिए, profit loss, ratio, percentage यह थोड़ा सा अच्छा होना चाहिए, खासकर ratio और average और percentage, अगर यह अच्छा है, तो आप DI अच्छे से कर लेए, तो उसके लिए math आपको इन चेप्टर से मिलकर हो गया, अब मैं थोड़ा से इसको कौन साइज करूँगा, ध्यान देना, ठीके, आपको मैं अगर बताओं, तो किस-किस चेप्टर से आप जादे नमबर उठा सकते हो, तो देखो, syllogism, हाना, series, analogy, odd one out, blood relation, distance direction, ठीके, उसके बाद से, थोड़ा सा आप DI कर ले, डियाई वाला, डियाई, डियाई हो गया, वेंड डाइग्राम हो गया, और coding, decoding हो गया, coding, decoding हो गया, ठीके, coding, decoding हो गया, इनसे आप अच्छे से cover कर लिए, तो मैं बता रहा हूँ कि पूरा का, पूरा अच्छा खासा आपका cover हो जाएगा, जैसे मैंने पहले भी कहा, ग्यारा प्रस्न आपके खाली यही देगा, इतने वाले portion आपको ग्यारा प्रस्न देगा, ग्यारा से हमने कहा, तीन ये देंगे, और दो ये देंगे, मनलब ये दोनों मिलाकर पांच प्रस्न ये देंगे, यहाँ से आपको तीन प्रस्न मिलेगा, और blood relation, distance, direction, तीन, तीन, और 9, 3, 3, 6, 3, 9 प्रशन आपके यहां से आ जाएंगे, मिनिमम के अगर हम मानते हैं तो, तो आप देखो आपके पास प्रशन हो गए, 5, 3, 8 और यहां पर आपके कितने हो गए, 8 और यहां, 19, 8, 1, 9, 19 यहां हो गया, 19 और 9, 9, 18, मल्लक ओवराल आप 28 चलेगे, अब कहोगे सर थी, तो क्या बाकी सम्हें देखो तो बाकी बचा ही कहां, बाकी आप कहां, sitting arrangement आया, order ranking आया, और वो भी मैने कहा, कि जब यह तीन मानोगे तब, ठीक है फिर सकता है इसके दो प्रश्ण हो इसके भी दो प्रश्ण हो इसके भी दो प्रश्ण हो अगर यहां से ग्यारा ना तो दस बन जाए लेकिन यह टॉपिक जादे देगा बलब यह दस से ग्यारा आपको देगा कॉश्ण हाना यहां और यह आपको तीन पाँच है तो पाँच चार से पाँच हो सकता है coding decoding दो से 3 हो सकता है तो ऐसे changes रहेंगे तो वही जो 4-5 question बचेंगे जैसे अभी मैंने 3-3 question मान लिया तो 9 यहां हो गया 20 यह हो गया और 20 और 28 हो गया तो 30 तो all mode 2 question आपके बच रहे हैं ठीक है? तो वो depend करता है किसी-किसी shift में जादे हो जाता है किसी-किसी shift में कम रहता है वो सकता है किसी shift में आपको यह किसी shift में यह मिले ही न distance direction ना मिले उसकी जगापक कोई छोका topic के questions मिल जाए clock calendar मिल जाए कोई जरूरी नहीं कि हर topic हर shift में रहेगा reasoning में यही दिक्कत है reasoning में लेकिन कौन सा topic हर shift में रहेगा वो मैंने बता दिया वो है आपका series analogy odd one out यह आपके हर shift में रहेगे और weightage भी इसका 10 question रहेगा और कौन सा रहेगा और आपका यह band diagram और syllogism आपके pull मिलाके 4 questions आपके रहेंगे ठीके और आपके अगर बात किया जाए statement based question वो भी आप मान के चलो minimum के दो questions रहेंगे तो minimum के दो questions रहेंगे तो 10, 5, 15, 17 questions आपके safe है 17 questions आप कहां से बना सकते हो आप odd one out ठीके यह आपका series analogy syllogism और आपका when diagram और statement based इनसे अगर हम कहें तो यहाँ दो questions minimum का दो यहाँ भी मान लो और इनके हम 10 questions minimum मान 10 से 11 मैंने कहा और statement based question भी दो मान लो दो दो चार्च है मलब 16 से 17 प्रशन आप यहाँ से बना सकते हो इतने topic ठीके जिसमें से conceptual पढ़ने के topic आपके यहीं है बाकी यह सब आपके practice based है क्या है इसमें आपको GS की knowledge अच्छी होनी चाहिए आपके chemistry की knowledge biology की knowledge अच्छी होनी चाहिए क्योंकि यहाँ सब उसी सब चीजों से questions पूछे जाते जैसे खासकर analogy हो गया odd one out हो गया तो इसमें GKGS based 3-4 questions आपके रहेंगे ही रहेंगे तो यह आपका वो ऐसे topic है जो आपको वहतरीन मलब 17 questions तो आपके minimum यहाँ से आने ही है 16-17 प्रस्ट इसके बाद से हो सकता है कि blood relation के आपके 2 questions हो distance direction हो ही न किसी किसी में blood relation जादे questions हो ऐसा भी हो सकता है ranking order कोई जरूरी नहीं है कि हर सिफ्ट में ranking order आए ही लेकिन उसके बाद पढ़ने का मैं बता दूँ इनके बाद पढ़ने वाले topic syllogism, when diagram, statement, blood relation, ranking order distance direction ठीक है distance direction और आपके अगर clock calendar की बात किया जाए clock calendar अब इसी के बाद जो थोड़ा सा paper में tough बनाता है paper को tough कौन सा बनाता है वो अगर आपका पूछ दिया data sufficiency ठीक है जैसे आपका मैंने कहा puzzle पूछ दिया ठीक है data sufficiency पूछ दिया puzzle पूछ दिया या आप से यहाँ पर decision making है अब वो depend करता है जैसे हमने देखा ntpc के cbt2 में decision making पूछा है वहाँ पर sitting arrangement आप से पूछा है जैसे sitting arrangement अब ऐसा नहीं है कि cbt1 में नहीं पूछ सकता है sitting arrangement के आपके एक questions से दो questions आपके रहेंगे ही रहेंगे तो यह topic ऐसे होते हैं कि जो बच्चों को थोड़ा सा परिसान करते हैं यह थोड़ा सा आप हम कह रहे हैं कि यह topic जो होंगे वो थोड़ा difficult होते हैं difficult होते हैं अगर इनको हम moderate labor में जाए और यह थोड़ा easy to moderate easy to moderate पे जाए यह easy to moderate का level ठीक है easy to moderate का level हो गया तो यह difficult होते हैं और इनसे प्रशन के आने की संख्या मलब हम कहें तो हो सकता है कि इन में से कोई एक topic पकड़के आपके question दे हो सकता है puzzle से आपके shift में हो हो सकता है decision making का question दो मिल जाए हो सकता है sitting arrangement दो मिल जाए हो सकता है decision making का एक sitting arrangement मिल जाए ऐसे मलब इन topic से आपके हर shift में कम से कम दो से तीन प्रशन हर shift में नहीं मैं बोल ना हो कि मनलब हर topic से नहीं इन दो तीन चार चारो topics से मिला कर किसी-किसी शिफ्ट में कोई कुछ कोई कुछ दो से तीन प्रस्ण पूछेगा ठीक है तो यह topic आपका थोड़ा difficult level होता है दो से तीन प्रस्ण बनाता है किसी ना किसी शिफ्ट में कोई ना कोई topic रहेगा में जब जाओगे न CBT 2 में, वहाँ पर इसका थोड़ा बढ़ जाता है, जो मैंने यहाँ दो से तीन कोश्शन कहा, तो हो सकता है चार से पांच प्रश्न बनता है, पांच से चै प्रश्न बनने लगता है, क्योंकि और रेडी पांच प्रश्न बढ़ता है वहाँ पर, तो जो से तीन question आएगा बाकी इन portions को आप पहले आप cover करने की कोशिस करना कि हाँ भाईया हमें statement वाले सिलोक्स वाले वेंड डाइग्राम analogy series odd one out और ranking order distance direction clock calendar blood relation counting figure या figure based सिंपवसा मैं बोलू figure based आपके तीन questions आपके हुँगे अब इससे हटकर आपका जो di है वो di के तीन questions या दो questions आपके depend करता है दो question भी आते हैं कभी कभी तीन question भी आते हैं कभी कभी एक question भी आता ऐसी बात नहीं है तो वो depend करता है क्योंकि इतने जादे multiple shift में आपके exam होते हैं कि 100% से उटी नहीं कि आपका 1 पूछेगा 2 पूछेगा 3 लेकिन हाँ पूछेगा चाहे 1 पूछे चाहे 3 पूछे ठीक है वो depend करता है ठीक तो यह ध्यान तकिएगा कि focus हमारा इन topic पे होना चाहिए इन topic पे होना चाहिए इस पर इस पर इस पर करना है और इसके लिए कोई special नहीं cover करना है इसके लिए आप practice 4 से 5 class कर लोगे तो बहुत है क्योंकि मैट में already इसको पढ़ो गया और इसका practice कर लोगे तो आपका cover हो जाए ठीक तो इसमें हमें आगर मैं बत करूँ कि आपको मैं जब पढ़ाता हूं तो आपको पढ़ाऊंगा पूरा एक classes पढ़ाऊंगा तो मैं पूरी class पूरी class एंटी PC की जो मेरी रिजिलिंग की class जाएगी वो ओवरार 40 से 45 class में मैं खतम करूँगा paid में साथी साथ जिन बच्चों को preparation करना है प्रेक्टिस करनी है औरेडी वो कहीं न कहीं एक्जाम की preparation कर रहे हैं फ्रेसर नहीं है जो फ्रेसर है वो आप जुड़ोगे आप पेड़ क्लास से तो आपको पूरा अच्छे से पता चल जाएगा यहां पर आपको topic पढ़ाय जाएगा फिर उसी का practice कराया जाएगा मलब कुछ भी छोड़ा नहीं जाएगा जिने सिर्फ practice करना है उनके लिए भी हमारे द्वारा एक पारंबर सिरीज चलाया जा रहा है जो रोज आपकी सामके 6 बजे से live होती है math, gkgs और reasoning यही आपको पूरा portion है उस portion में हम topic wise क्या topic wise cover कराते हैं पूरे chapter को practice according to the syllabus आपके कैसे प्र प्रिवियस यह more than sufficient reasoning किस लेबल का आएगा previous year label देख लो आपको more than sufficient है लेवल उसी के कोडिक रहेगा यह ध्यान रखिएगा और उमीद यही है कि TCS exam को करा रही है तो TCS बेस प्रस नहीं आपको कराये जाएंगे यहां पर यह ध्यान रखिएगा अब अगर बात करें कि कोई paid batch से जुड़ना चाता है तो परिक्षा plus app install करके rrb के किसी भी batch के कोई भी आप तैयारी कर रहे हो ntpc lp technician जेई आप 1999 मतलब किताब से भी कमदाम पर जुड़ सकते हैं इसमें notes, sectional test और video classes live आपको मिलेंगी यह आप जाओगे यह सब कुछ आपका पूरा का पूरा लगा तो reasoning के संभाग में आपको बस यह आपको topic cover करना है कि हमारा अगर यह portion cover हो गया तो हमारे 17 questions हमारे हाथ में हैं और 17 questions हाथ में हैं और मैंने आपको target दिया है कि मुझे आप सभी से 25 से 27 questions करके आने हैं 25 से 27 questions तो बाकी 17 के बाद आपके पास 5 और 3-8 questions बचा 8 से 9 questions आप यहां से और यहां से उसको cover कर सकते हैं तो 17-18 questions तो एकदम नहीं गलत होने चाहिए अगर गलत हो रहे हैं तो फिर इनमें से आपको cover करना है target हमें 25 से 27 का रखना है अपने reasoning संभाग में और यही आपको maths में भी रखना है अगर इतना target आप रखते हों तब जाके कहीं आपको ऐसा लगेगा कि हाँ से और इसमें सेलेक्शन की तरफ हम बढ़ रहे हैं क्योंकि अगर इसमें सो अब यह नहीं में का रहा हूं कि आप 30 भी कर सकते हो मगर 25 से कम हमको नहीं चाहिए किसी का अगर आप 25 की ह तो GS आप अच्छा कर जैसे कुछ बच्चे होते सर मेरी reasoning नहीं अच्छी है चाहिए math मेरी अच्छी नहीं है तो ठीक है उसका जो भरपाई है आप GS में कर आपकी math नहीं अच्छी है तो उसकी भरपाई है reasoning में करो आप 25 नहीं तब आप 27 की सोचो ठीक है तो उस हिसाब से आ उक हम डाल ला लें तो यह जो हमारे साथ जुड़ेंगा उनको तब कुछ मिलेगा बाकी आपको मैं बोलूँगा कि भाई एक previous year ले लो previous year में आप कोई भी चाहे यूद की ले लो आप reasoning की चाहे आप एक platform का ले लो चाहे आप अगर हम बात करें किरन की simple सी बात करें यूद की ले लो चाहे किरन की ले लो किरन almost और topmost सभी e-commerce website पे हैं तो previous year आप पूरा ले सकते हो वहां से आप paper देख सकते हो कि कैसे papers आपके बनाये गए थे हाना उन्ही को solve करो ठीक है उन्ही को solve करो अगर आपको कोई ऐसा है कि books practice के लिए book क्या लें तो मेरा हिसाब है कि आप master in reasoning ले लो ठीक है master in reasoning ले लो आप अरिहंत की उसमें आप अच्छा से कर सकते हैं बाकि आप सभी के पास जो भी होगा जिनमें सभी संपूर topic दिया रहता है reasoning की किताब कोई भी किताब हो जिसमें संपूर topic दिया है और questions अच्छे हैं practice के लिए मैंने कहा आप previous year ले ले लो practice recognition सब आपको मिल जाएगा उतना बहुत है practice के लिए उससे ज़्यादे जरूरत नहीं है उतना कर लिए more than sufficient है बाकी मैंने कहा कि आपको reasoning की किताब किसी को करना मैं favor नहीं करता हूं reasoning की किताब अगर मेरे साथ जुड़े हैं तो मैं favor नहीं करता हूं reasoning की किताब लो market से क्यूंक का जिस भी आपके publications के हो उसको आप purchase कर सकते हो और उसकी e-book भी हमारे यहां लगी है मात्र 10 रुपे में वह आप चीज़े ले सकते हैं जिस भी publications की लेनी है आपके अलग-अलग लगी हुई है तो आप वहां से purchase कर सकते हो ठीक है practice अब test कहां से दें टेस्ट आपको देखो टेस्ट कैसे देना है टेस्ट हमारे चलेगा sectional टेस्ट रहेगा sectional टेस्ट से आप जुडेंगे sectional टेस्ट में आप particular section का आप टेस्ट देके आप अपने तयारी को जा सकते है full length टेस्ट भी हमारे होता रहेगा free में उसे भी आप Sunday Sunday या weekend में आपका एक होता रहेगा अभी sectional टेस्ट चलेगा तो sectional टेस्ट में अपने तयारी के recording जा सकते है freezer बच्चे क्या पहले test देंगे नहीं freezer बच्चे सबसे पहले अपने कम से कम 50% से उपर 50-70% course आप cover करेंगे फिर आप कहीं test और revision पर जागे लेकिन previous year साथ में रखिएगा जो freezer हो तभी आपको अंदाजा लगेगा कि हम किस हिसाब से पढ़ दाएग चलिए बाकी जो भी दि